हलो गाई इस तो कैसो आप लोग फिट साब का बहुत बहुत स्वागत है एक नया वीडियो के साथ दोस्तो आज के वीडियो का बानाने का एक स्पेशल रिजन है हमारे लगवग सभी के घण में तो हीविसकस का प्लैंट ज़रूर होता है और इस मिलिबग प्रोबलेम से हम लोग कैसे छुटकारा पास सकते हैं उसके बारे में आज के वीडियो में मैंने डीटेल में बताया है व्यविसकस के प्लैंट में ये मिलिबग प्रोबलेम एक बहुती कॉमन प्रोबलेम है लेकिन plant के लिए ये बहुत ही dangerous भी है ये millibugs आपके पूरे plant को destroy भी कर सकते है तो आज के वीडियो में मैं आप लोग को बहुत एक आसान सा तरीका बताऊंगा जिसके मदद से आप लोग इन millibug से छुटकारा पा सकते हो जब भी आप लोग देखोगे कि आपके plant में थोड़ा सा millibug आया है तभी आप लोग अगर इसे अपने plant में spray कर दोगे तो आपके plant में millibug का आना बहुत हद तक कम हो जाएगा तो गैस अगर आप लोग भी इन millibug के प्रॉब्लमों से छुटकारा पाना चाते हो तो ये वीडियो आपको लास्तक जरूर से जरूर देखना है गैस वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग अगर मेरे चैनल पर ने हो तो प्लीज गैस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले मैं देख रहा हूँ कि आप लोग मेरे वीडियो सो देख रहे हो लेकिन सब्सक्राइब ने कर रहे हो गाईस प्लीज सब्सक्राइब कर लो चैनल को तो चलिए वीडियो को शुड़ू कर लेते हैं तो गाईस बहुती कम खर्चा में आप लोग कैसे इस मिलीबाग को अपने प्लैंट से हटाएंगे या फिर कैसे इससे चुटकारा पाएंगे उसे के बारी में आज के वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा तो ये है सैंपू का एक सैशे आप कोई भी सैंपू ले सकते हो तो इसे यूज करके हम लोग बहुती आसान इसे अपने प्लैंट से मिलीबाग को हटा सकते हैं तो इसे हम लोग अपने प्लैंट में कैसे उस करेंगे वो आपको वीडियो लास तक देखने के बाद ही पता चलेगा तो वीडियो को लास तक जरूर देखना बिल्कुल भी स्किप मत करना तो हम लोग ऐसा स्प्रे बोटल ले लेंगे अगर आपके घड़ में स्प्रे बोटल नहीं है तो आप लोग कोई भी बोटल यूज कर सकते हैं उसका क्याप पे आप लोग छेद करके स्प्रे बोटल की तरह यूज कर सकते हो तो अभी उस spray bottle में हम लोग 500 ml या फिर एक लिटर पानी ले लेंगे और उसके बाद हम लोग इस shampoo का 6 से उसमें डाल देंगे अगर आप लोग 500 ml पानी लेते हो तो इसमें half 6 से देंगे अगर एक लिटर पानी लेते हो तो full 6 से आपको यूज़ करना पड़ेगा मैंने आपे 500 ml पानी लिया है इसलिए में half 6 से इसमें डाल दूँगा बोटल में shampoo भरने के बाद हम लोग इसका धक्कर लगा लेंगे और उसके बाद बोटल को अच्छी तरह से shake कर लेंगे ताकि पानी और shampoo मिक्स हो जाए तो इसके बाद हम लोग अच्छी तरह से पूरे plant में इसे spray कर देंगे plant के पत्ते में पत्ते के ऊपर नीचे और जो buds आये है और जहाँ जहाँ मिलीबग है वहाँ पे अच्छी तरह से इसे spray कर देंगे गैस मिलीबग के ऊपर एक white layer तो आप सभी ने देखा होगा white layer इसी लिए होता है तकि जब भी plant में कुछ पानी spray करो या फिर कुछ और spray करो तो वो layer उनको किसी भी चीज से protect करता है साथ मिलीबग के नीचे बाले हिस्से में भी एक glue जैसा substance रहता है जो उन लोग को इन सभी चीजों से बचाता है इस पानी यान सैंपू का mixture जब हम लोग plant पे spray करते है तो उपर वाला जो wax वाला जो layer होता है मिलीबग के उपर और नीचे जो glue वाला layer होता है वो सभी destroy हो जा यह आपका पूरा plant खा जाएगा अगर सही टाइम पर आप लोग सही चीज यूस ना करे गाईज इस शैंपू आन पानी का mixer को आप लोग या तो सूरज उटने से पहले या फिर सूरज डूबने के बाद ही plant पे spray करे जब धूप हो तब कभी भी plant पे ये वाला चीज यूस ना करे आप जिस दिन इस शैंपू आन पानी का mixer को अपने plant पे spray करेंगे उसके दूसरे दिन आप देखेंगे कि आपके plant पे जो मिली वग था वो काफी हद तक कम हो चुका है तो गैस आप लोग भी अगर इस मिली वग के प्रॉब्लेम से जूज रहे हो और इनसे छुटका पारा पाना चाते हो तो इसे जरूर अपने plan पे उसकर के देखे अपको बहुत अच्छा रेजाल दिखने को मिल जाएगा तो गैस वीडियो देखने के बाद अगर अगर अच्छा लगे तो प्लीज एक लाइक कर देना आप लोग अगर मेरे चैनल पर ने हो तो प्लीज च अटिर्ण झाल चते हो आप।